मैं ममता यादव सत्यनिष्ठा से शपथ लेती हूँ कि मैं भारत और विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति निष्ठापूर्वक तथा सत्यनिष्ठा रखूँगी। मैं ममता यादव हरियाणा लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त की गई हूँ।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल एनजेपी रेवाड़ी पर। मैं हूँ आपके साथ कोमल राव। डरना नहीं, लड़ना है, अबला नहीं, सबला कहलाना है। सिर्फ घर की लाडली नहीं, लीडर बनने के लिए उठ खड़ा होना है। आज एचपीएससी यानी हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की सदस्य के रूप में शपथ लेने वाली रेवाड़ी निवासी ममता यादव वर्षों से छात्र शक्ति को यही संदेश देती आ रही हैं। पिता श्री इंद्राज सिंह यादव और मां मूर्ति देवी के घर जन्मी ममता के पिता नारनौल क्षेत्र के गाँव मढ़ाना के किसान परिवार से थे। बाद में वह मध्य प्रदेश के सतना पहुँचे और वहाँ एक बड़े व्यवसायिक और सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में अपनी पहचान बनाई। उन्हें प्रेम से पूरा शहर बापू कहता था। पिता मूल रूप से आरएसएस के स्वयंसेवक थे। बाद में वह बीजेपी के कार्यकर्ता के रूप में पार्षद और मेयर चुनाव में मात्र दो वोट से रह गए, मगर संगठन के प्रति उनकी निष्ठा में कभी कोई कमी नहीं आई। मध्य प्रदेश भाजपा में पिछड़ा वर्ग प्रकोष्ठ के प्रदेश उपाध्यक्ष और दो बार जिला अध्यक्ष रहे इंद्राज सिंह ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ता के रूप में जो शिक्षा अपनी बेटी ममता को दी, उसी को ममता ने गांठ बाँध लिया। यह पिता की सीख का ही परिणाम था जिसके चलते ममता दसवीं कक्षा में अध्ययन करते हुए एबीवीपी यानी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की कार्यकर्ता बन गई। ममता अपनी अब तक की उपलब्धियों का श्रेय देते हुए कहती हैं कि ईश्वर की कृपा, माता-पिता के आशीर्वाद, बहन सविता और जीजा डॉक्टर रामअवतार लांबा के निस्वार्थ मार्गदर्शन और सहयोग से ही वह आज इस मुकाम तक पहुँची है। ममता का सफरनामा हर किसी के लिए प्रेरक है। इस समय इनके पास एबीवीपी की विशेष आमंत्रित सदस्य का दायित्व है। वह एबीवीपी की महिला समन्वय की राष्ट्रीय सह संयोजिका है। इससे पूर्व ममता एबीवीपी की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और अखिल भारतीय छात्रा कार्य प्रमुख रह चुकी हैं। ममता ने समाजशास्त्र और हिंदी में एमए और बीएड तक अध्ययन किया है। एचपीएससी का दायित्व संभालने से पहले वह रेवाड़ी जिले के सहलावास गाँव स्थित राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय में समाजशास्त्र विषय की प्राध्यापिका थी। वर्ष उन्नीस में विद्यार्थी परिषद से जुड़ी ममता ने छात्र संघ में पदाधिकारी रहते हुए युवाओं को नेतृत्व प्रदान किया। समाज कार्य में छात्राएँ निरंतर अग्रसर रहे। इनके लिए इनका देश भर में प्रवास रहा। इसी कड़ी में इन्होंने नेपाल प्रवास भी किया। छात्रों में नेतृत्व क्षमता विकसित करने के लिए कई कार्यक्रमों का आयोजन किया। National girls youth parliament Delhi का विशेष आयोजन एक बड़ी उपलब्धि रही। इसी क्रम में राष्ट्रीय स्तर की गर्ल्स लीडरशिप वर्कशॉप का आयोजन भी किया गया। ममता ने नारी सशक्तिकरण की दिशा में बड़ी पहल करते हुए महिलाओं से जुड़े विषयों पर अनेक सेमिनारों का आयोजन किया। मिशन साहसी नामक अभियान वाकई साहसी बनाने का काम रहा। इन्होंने इस बड़े अभियान का नेतृत्व किया। इस अभियान के माध्यम से छात्राओं में आत्मविश्वास का भाव भरने और आत्मरक्षा के प्रशिक्षण हेतु एबीवीपी की छत्रछाया में देश भर में मिशन साहसी प्रकल्प चलाया गया, जिसको राष्ट्रीय स्वरूप प्रदान करने में ममता ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अभी तक लगभग 12 लाख छात्राओं को आत्मरक्षा टेक्निक्स में प्रशिक्षित किया जा चुका है। इन्होंने छात्र सुरक्षा, हमारी प्रतिबद्धता संकल्प के साथ छात्राओं से संबंधित विभिन्न मुद्दों पर अनेक आंदोलनों का नेतृत्व किया और समस्याओं के समाधान हेतु छात्राओं को अग्रसर किया। भारतीय स्त्री विमर्श विषय पर सेमिनार और व्याख्यान मामलों के आयोजन द्वारा इस विषय को कैंपस और समाज में ले जाने का कार्य भी ममता करती रही। कुछ समय पूर्व महिला सशक्तिकरण में विशेष योगदान हेतु हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने यादव सभा रेवाड़ी द्वारा आयोजित कार्यक्रम में इन्हें सम्मानित भी किया। गत 15 मार्च 2023 को दिल्ली के अंबेडकर ऑडिटोरियम में आयोजित Kamla power women achiever award से भी इन्हें सम्मानित किया गया। ममता हरियाणा यूथ पॉलिटिक्स की ड्राफ्ट कमेटी की सदस्य भी रही है। महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय रोहतक, हरियाणा की गवर्नर नॉमिनी कोर्ट मेंबर भी रही हैं। इसके अलावा कई विश्वविद्यालयों में विभिन्न विषय पर व्याख्यान दिए हैं।
मैं ममता यादव सत्यनिष्ठा से शपथ लेती हूँ कि मैं भारत और विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति निष्ठापूर्वक तथा सत्यनिष्ठा रखूँगी और मैं अपने पद के कर्तव्यों का ईमानदारी से पालन करूँगी।
मैं
मैं ममता यादव हरियाणा लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त की गई हूँ। सत्यनिष्ठा से घोषणा करती हूँ कि मैं अपने पद के कर्तव्यों का अपनी सर्वोत्तम क्षमता, ज्ञान और विवेक अनुसार निष्ठापूर्वक निर्वहन करूँगी।
मैं।
मैं ममता यादव सत्यनिष्ठा से पुष्टि करती हूँ कि मैं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से किसी भी व्यक्ति या व्यक्तियों को ऐसा कोई मामला जो मेरे विचार में लाया जाएगा या हरियाणा लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में मुझे ज्ञात होगा, सिवाय इसके कि वह मेरे सदस्य के रूप में मेरे कर्तव्यों के निर्वहन के लिए आवश्यक हो या राज्यपाल द्वारा विशेष रूप से अनुमति प्राप्त हो, संचारित या प्रकट नहीं करूँगी।